दिक्षार्थी नहीं बनाया न, विद्ध्यार्थी बनाया, लकिन जब बाबा काज मुसुंदी ने ये कह दिया कि भगति प्रताग संभ मोही देना भगति प्रताग संभ मोही देना राम भगति अधिकारी जीना काज भुसुंदी अधिकारी दीना कि वगति का प्रसाद मुझे भगवान संकर ने दिया है राम भगति अधिकारी जीना राम भक्ति का अधिकारी पात्रता देकर मुझे भक्ति दाने में किये भगवान ने दिया नहीं है संतों ने तर्क किया कि महराज देना था तो सीधे सीधे दे देते कुछ लोगों ने कहा कि बाबा का गवसुंडी पहले से स्रापित है और भगवान बोले नात दयालू है इसमी अनेक विद्वानों ने अलग तरीके का प्रमाड दिया कुछ ने कहा वे चलो सीधे ही पूछते भगवान संकर के पास लोग आए कहने लगे आपने क्या लीला रचाही बोले नात बोले कहा वेले आपने तो दिक्षा दी नहीं है बिना गुरू के तो दिक्षा और वित्या दी नहीं जा सकते दिक्षा के बिना वित्या खाँ दे पाएंगे लेकिन फिर भी गुसुरंडी जी कहते है कि भगधि प्रसाद सम्भू वहीं बंगवान संकर ने कहा कि राम मेरे इश्ट है राम मेरे आरद्ज है मैं उनका सेवक हूँ और एक सेवक का कारे है अपने स्वामे के इर्दी को बढ़ा देना मैं यही तो राम नाम के प्रताप को बढ़ाने के बाद करता था कि सुनो काए काए करने माला कंवा जो रोज गंदगी को खाता हो एक वार सुरुचरी की रेत में लोटता है भगवान के हाथ का जूठा प्रसाद खाता है तो कथा प्रवक्ता बन जाता है मेरे राब के नाम की ताकर जाता है इत्ता ही नहीं मान सहारी गरुण गरुण की क्रिपा को पाकर के कथा का सुरुता बन जाता है यह मेरे राम के नाम का प्रताप सुदामाजी चले नगर में पहुशते हैं तो कहां वो फूस की जो पड़ी सागर के किनारे पड़ी थी आज वहाँ बहुत सारी चीज़ों से सची कहराज महल बन गया के ते यह तो मेरा है ही नहीं तो था कि आरे तेरी माया तुही रख मुझे तो सिर्फ बंकी देने अरे तेरी लीला है अपरम पार ए लीला तेरी तुही जाने मेरे तुही जाने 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 तेरी लीला है अपरम पार की लीला तेरी तुही जाने तुही जाने तेरी लीला है अपरम पार ए लीला है तुही जाने कर दो पर जिराज बच्चायों काद कुमारे भुकायों रे कर दो पर जिराज बच्चायों काद कुमारे भुकायों ताता, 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 तुहीं जगे पालने हार की लिला मेरे तुहीं जाने, तुहीं जाने, ताता, तुहीं जाने मेरे तुहीं जाने, तुहीं जाने, तुहीं जाने मेरे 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 तुहीं जाने तो उसे सोचो और समझो, क्योंकि एक सब्द बोलने से कनहिया पे कलंक लग गया है, हमें अगर कुछ भी बोलना है तो बड़ा अच्छे सब्दों का इस्तेमाल करें, क्योंकि ये तो व्योहार है, है इतने ही सुन्दर सब्दों कि अगर लेना पड़े तो तकलीफ ना, भगवान द्वारिका में राज करने है, शूरी के साधक है, शूरी के द्वारा उन्हें स्यामन तक मड़ी प्रदान हुई है, और उसे धार्व करके आज द्वारिका अधिश में अगमन हुआ, द्वारिका के अंदर जैसे वो प्रवेश करते हैं भगवान के सेवकों ने समझा कि शूरी देव का आगमन हो गया है दोने कहा अरे ये शूरी नहीं है ये शूरी नहीं है शूरी के दिये हुए स्यामनतक मड़ी का ये चनुकार है ये प्रगास है और उनके मुख से एक सब्द निकल गया खाली कि वही ये स्यामन तक मड़ी अगर मेरे गले में होती तो और स्वागती एक तो मेरा स्याम बर्ण और दूसरे स्यामन तक मड़ी स्यामन तक मड़ी मेरे पास वह तो और सुन्दर लगेगी तो तिया दिवस्मित राताश्री सिकार खेलने के लिए जाते हैं और मार्ग भूल जाते हैं शिंग शेयुत होता है शिंग ने उसका बद कर दिया अब पूरे ओखा मंडल के अंदर पूरे द्वारिका में हाहा कार बच गया और लोगों ने ये सोच नहीं लिया ये रिड़े लेने लगे लोग ये सोचने लगे कि कहीं स्यामंतक मड़ी के लालच में कृष्ण ने तो उनका बद नहीं करवा दिया पूरे ओखा मंडल में हाहा कार मच गया कहीं स्यामंतक मड़ी के लालच में कृष्ण ने उनका बद तो नहीं करवा दिया चारों तरब से लोग उनके आगे पीछे आगे पीछे चर्चा का विसे बन गया है मसुदेवजी को ये बेदना सहर नहीं हो रही है प्रदान जी एक सब भोले तो सोचकर भोले गरगा चारे जी का यागमन होता है कहने लगे ये बताओ आप क्यों दुखी हो कहने लगे जी मेरे दुख का वस ये कही कारण है दुनिया से जीत कया है वे अपने घर में हार जावे नंदलाल की आदत तो आप जानते हो चंचल है मुखर है बोलने वाले ज़्यादा है सपष्टवादी है हस्ते हस्ते वस दिन उन्होंने कह दिया कि ये स्यामन तक मड़ी अगर मेरे गले में होती जो और अच्छी लगे स्यामवर्ण और स्यामन तक मड़ी और उसकी मृत्यू होने से लोग ये सोच रहे हैं कि कहीं कृष्ण ने उनका अबध तो नहीं करवा दिया उन्होंने कहा आप चिंता छुड़ो चिंतन करो और अधिश्ठात्री जगत जन्नी जगदंबा का आराधना करो तो वहाँ पर क्या सुना है वासुदेल जी ने देवी भागवत सुना और उसके वज़े से और कृष्ण धूड़ने निकल गए 27 दिन हो गया था साधना करके जब पूर्णा होती हुई है उनको बल मिला है और वो श्यामन तक मड़ी जामवान ने दीच ने सिंग से मार कर छीन लिया था वो मड़ी उसकी पुत्री खेल रही थी कृष्ण ने जामवाने से युद्ध किया स्यामन तक मड़ी हासिल की और जामववती से भी बाह गिया पुस्प वरसाने लगे सारे देवता विहारी तिरी जामवाई आदिसक्ति जगत-जन्नी की आराधणा कनिया जी के जीवन में कनिया के लिए सूरक्षित करने के लिए तीन बात होई है पहली बार योग माया से गर्वत परिवश्टम के लिए दूसरी बार गरगा सारे जी ने विंद पर्वत पे जाकर साधना की थी वहाँ प्रकपे होई बिंदेव वासरी तीसरी बार यहां देवी भागवद सुना स्रीमात भागवद तो खूल सुनते हैं लेकिन एक बार अगर देवी भागवद सुनई तो इसका सलोर कहには जाना लेकिन देवी भागवद क्रवक्ता बहुत कब महीं थै यग्य, ग्यान यग्य के बाद यग्य होना आवस्थिक है और अगर स्रीमत भागमत कथा ग्यान यग्य के बाद हवन नहीं होता है यग्य नहीं होता है तो करता, कराने वाला वक्ता वजापक तीनों पे दोस लग जाते है इसलिए कथा के बाद में उसकी दसान साहुतिया होनी आवस्यक होती है यह विधान है अब आज कल जमाना बदल गया है लोग नहीं करते आपने सक्कल तो लिया है आपने सभी देवताओं का आवाहत को करी रहे हैं मैं साधान थे आप से पूछ रहा हूँ कि मैं अपने घर आपको आमंत्रण दो और बिना खिलाए बुलाए भेज दो तो मेरे क्याल से आशिरवाद बढ़िया वाले स्लोकों से दो गया एक साधारन मानों कि अगर यह विवस्ता है तो यह तो स्रीहरी है सुष्मरूप से हाँ अपने उसको आवाहन किया है अठारा हजार इसलोकों का व्याख्यान होने का आभाव है समय कम है साथ दिन में दो गंडे की कता में इसलोक का व्याख्यान नहीं होता स्रीमत भागवत कता में तो आठ गंटा रोज लगता है तब भी सोचना पड़ता है इसलोक छूट गया पर मुल पाट 18000 इस लोग का होता है इसके बाद जब यगी हो यगी कुण्ड के जो तीनों धानिया बता है रजो तमो सतो ये तीन गुणों का प्रतीक है हवन करने के बाद जब चरू कुण्ड से इतना उपर भर के आता है और उसके बाद यगी नारायन को बस्तर भी बेट किया जाता है गृत दार किया जाता है यगी नारायन को उन्हे कथा करदी और हम 25 इंड किया ही ने के दोनों तरफ दोसुर शुरुता को फल मिलता है विड़ की शुरुता तो काम है हो तो अपना समय निकाल के दस्ट्रोण कर रहे हैं लेकिन जिसने इस कारी को करने का और कराने का संक्रपलिया है, उनके जीवन में दोस्ट लग जाएगा, क्योंकि यक्पूर्ण होना चाहिए, कता के बाद यक्दि होना ही चाहिए, अब हम यक्दि ही न करें, सत्यनारायन कता करें तो हवन होना चाहिए, मातारानी का जगराता करें तो ताराराणी की कता होना चाहिए, वो भी तारों के छाव दें, तो विदी और विधान से अगर कोई कार्य होगा, तभी आपका निदान होगा, और अगर विदी और विधान ही नहीं, तो जीवन में आपके कोई निदान भी नहीं, देवी भागवत कता स्रवन करने के करवाया है। उसके बल से कृष्ण को बढ़े। सबने मिलकर आजी सकती जगत जनी जगतंबा किया। अस्तुति किया है। आज एक छोटा सा माता जी का जीत मेरे द्वारा लिखित और विजन प्राइबेट लिम्टेट से यह अलबम आचुकी है। मैं राइटर भी हूँ, सिंगर भी हूँ, कमपनीज भी है हमारी ओडियो वीडियो के। खेर बाता रानी के चरणो नहीं सकती। इचोटा सा कलपना। मेरे प्यार को महिया, मेरे प्यार को महिया, मेरे प्यार को महिया, मेरे प्यार को महिया, में प्यारिको प्रिया युही उलाव नवेया में प्यारिको प्रिया युही उलाव नवेया कि दूरी मुलान देरा चरनों की पास लेके चरनों की पास लेके कही दूरी चर्प देरा कि दूरी मुलान देरा कि दूरी चर्प देरा कि दूरी चर्प देरा रोला हुबहुत मैया काके जाथि रोदर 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 मुस्कान मिल गईमा तेरे दार पे आदर मुस्कान मिल गईमा तेरे दार पे आदर रोला हुबहुत मैया तेरे दार पे लुट गया मा तेरे दार पे आदर पे आदर पे आदर पे आदरने समय फतर पे दार पे आदर मपे आदरिवा तेरे दार पे आदर आई माँ, इस दुनिया में कोई मेरा नहीं, तेरा ही सहारा जब मेरा घर उजड़ गया न, दुनिया ने ओकरे दिया, बाते बनाए, एक तुने ही तो ठीका ना दिया जब मेरा घर उजड़ गया जग को में देकर सीमा जड़े कर दोने दर्द समझा जगने उड़ाई मसीमा कर दोने दर्द समझा जगने उड़ादीन समझा जगने उड़ादीन समझा जगने उड़ादीन समझा जगने उड़ादीन थे उड़ादीन समझा जगने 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 उड़ाद पर बन गया यहाँ संवाँ निया रेको तरहा यहाँ निया यहाँ निया यहाँ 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 आप देखिए आइ मां, तरे दर से खाली में जाओंगा खाली में दर दिर से जाओं यही प्रार छोड़ जाओं खाली में दर से जाओं यही प्रार खोलेगाओं काली नदर से जाओं यही नार छोड़ जाओं काली नदर से जाओं यही नार छोड़ जाओं मेरा नमा कुछ भीगे इलजाम तुझे पे लगाओं मेरा नमा कुछ भीगे इलजाम तुझे पे लगाओं मेरे जगाओं यही नमान पुरी कोवां यही नमान पुरी कोवां आचा में चिपाओं मेरा नमा कुछ भीगे इलजाम तुझे प्राओं मेरे इलजाम आचा मेरा कुछ भीगे इलजाम तुझे पे जाओं गवन बिच आजा दाती है तो एक दोँ से बाहाई गवन बिच आजा दाती है आजा दाती है वो मेरी बूली दाती है आजा दाती है वो मेरी बूली दाती है बूली दाती है वो मेरी बूली दाती है कोड़ें दोटें हुड़ें दिसफपाल सवने कि गोड़ें दोटें दुस्पाल अजमेन दीयृ पहटें कोड़ें द insists आँ smallest hors तुनरी है लेहरेदा भवन बिंद आजाता तुझे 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 ऐसे तो 28 गुरु की परंपरा है चोविस की प्रमाणिता है पर सगुरु तो परिग्रहो ही दुखायां यादियत्रियायं रिणां अनन्ता सुख़वाक्तनों की तद विद्वान यस्तावतिचन सामिसं कुरुं जग्नु बलिनोय निरामिसं तदामिसं परित्यचन सा सुखं समुन्द जैसे एक दूलर पक्ची होता है या किसी पक्ची से भिये में सीखने को मिलता है उसका बच्चा छोटा है दाना चुन के लाता है उसके मुझ में खिलाता है उसको उतमे सुख मिलता है अज तो हमने जिम्मेदारी सुखारी है तो हमारे ग्रिहकार के जिम्मेदारियों को सुखारना एक पक्ची से भिसे करें सीखने की सहली होनी चाहिए इस भारत में अगर आप मिलें तो कुछ ना कुछ देके जाएंगे नियत कराब होगी तो चोट लेकर जाएंगे ऐसे होगा तो आसिरवाद देके जाएंगे नहीं तो कुछ ना कुछ तो अनुभव देके ही एक कूर पक्ची से भी अवे सिक्षा मिलती है भगवान राम जब पंचवटी में पहुंचे लक्षमर्ण से कहा दी देखो यहां जानकी के रहने लाइक दिवस्ता है लक्षमर्ण जी ने जाकर देखा एक काला बंदर एक आस से जहवा दूसरे से नाप्या पकड़ करके भूम रहा था भगवान राम ने बेजा है लक्षमर्ण को लक्षमर्ण ने लीला देखी लकिन राम से बताया नहीं कि अभी जानकी रहें तो ऐसी सो भी निया बात नहीं बग्मान राम ने जाकर देखा है तो स्वयम वही देख रहे हैं कि एक आसे जियवा दूसरे से नाप्या पकड़ करके बत्तर परिक्रमा कर रहा है ने गा लक्षमर तुमने ये कृत देखा नहीं बोले मैंने देखा था बोले फिर आपने कहा क्यों नहीं कि प्रभू मुझे ऐसा लगा ये चीज जानके के लिए शोवनी है बोले नहीं मूर्क ये पारणी भी तुझे ग्यान दे रहा है कि संसार में अगर तुझे जीवन जीना है तो जीहवा और नाप्या दोनों पे लगाप कर ले तुरा कोई पाल बाका नहीं करेगा सीखने के लिए जीवनी हर जगे हुरु मेरे जबार का पक्का लगाओ कैसा इसलिए जिससे भी आपने ज्ञान लिया है वह आपका होडाता है किसी भी तरीके से दुतिये गुरु तुतिये गुरु भगवान दंत के गुरुओं की सिंकला अगर हम करें तो भगवान दंत ने सब को गुरु ही बना अगर आपको दूसरी तरफ प्रेम की संकित देखने है तो प्रेम आप बंदर से सीखे के एक बंदर बहुत लड़ता है लेकिन अगर आप गोर करेंगे तो अपने मरे हुए बच्चे को सीने से तक तक लगा के रखता है जब तक कुछ उबबत को ना अचाए और हमारे बालत बुजर्ग माबाप को सब को छोड़ देते हैं कथा कांतिम दिवस है तुछ तो संकल्ब लें तुबे श्रीम भागवत कथा सुनी है तो जीवन में कुछ बदलावाए है हम लोगों का क्या है कि आज की रात मेरे दिल की सलामी ले लेकल तेरे वज्व से दिवाना चला जाएगा आप यहां करें पहला कसम लो